कल के एपिसोड में हम लोग इस चीज पे बात कर रहे थे कि भाई लेपोर्ता एक पॉलिटिशियन आदमी है, वो जानता है कि एक तीर से कैसे तीन चार निशाने लगाए जाते हैं, और आज उसने इस चीज को प्रूव कर दिया, जावी का डिसीजन ही पलटा दिया। सोचो, तुमको लग रहा होगा कि एक मैनेजर ने डिसीजन लिया था कि वो at the end of the season Barcelona को छोड़ने वाला है, उसके बाद उसने अब जाके इस चीज को कन्विंस्ड हो गया कि उसको नहीं नहीं अभी उसको यहाँ पर कंटिन्यू करना है। इसमें बड़ी बात क्या है? देखो, बड़ी बात यह है कि जावी एक्चुअली में वो क्यूलर फैमिली का एक बहुत बड़ा पीस है। जावी बार्सिलोना का लेजेंड ही नहीं बल्कि मैनेजरियल क्राइसिस में भी उसने कहीं ना कहीं उस पोजीशन को बहुत खूबसूरती से संभाला है। और एक ही सीजन में कोलैप्स इतना बड़ा हो गया कि उसने इतना बड़ा डिसीजन ले लिया कि जहां पर उसने सिर्फ इतना ही नहीं बोला था कि वो बार्सिलोना को at the end of the season छोड़ने वाला है, बल्कि उसने उसके साथ काफी सारी चीज बोली थी। और सबसे फेमस टर्म उसने बोला था कि बार्सिलोना में कभी सर एलेक्स फर्गसन होने नहीं वाले। उसने कहा कि यहां पर हो भी नहीं सकते क्योंकि यहां पर कभी टिकने ही नहीं दिया जाएगा। पॉलिटिक्स की बात करें, मीडिया की बात करें, फैन परसेप्शन की बात करें, यहां पर सीधी सीधी बात है कि एक जिंदा मुर्दा बनके रहना पड़ेगा। डेफिनेटली यहां पर जो प्रेशर है वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा है, या फिर आप कह सकते हो कि एक परफेक्ट रेसिपी है किसी भी अच्छे खासे इंसान की मानसिक संतुलन को हिलाने के लिए। आज उसी मैनेजर ने यहां पर एक बहुत ही घनिष्ठ चर्चा के बाद ये डिसाइड कर लिया है कि वो बार्सिलोना के साथ एक सीजन और कंटिन्यू करने वाला है। एज अ बार्सिलोना फैन क्या यहाँ पर आपको खुश होना चाहिए या फिर नहीं, आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही डिस्कस करेंगे कि कैसे यहाँ पर premier league में और पर्टिकुलरली यर्गन क्लॉप के इस एरा के लास्ट गेम्स में लिवरपूल को इतना बड़ा धक्का लगा कैसे है। देखो, सबसे पहले अगर बात करते हैं जावी के इस लाइक डिसीजन पे, तो यहाँ पर कल एक स्पेशल मीटिंग हुई थी और कल के एपिसोड में मैंने तुमको बताया भी था कि एक शेड्यूल्ड है, लेकिन वो इतनी जल्दी शेड्यूल्ड है तो मुझे भी नहीं पता था। लेकिन यहाँ पर एक स्पेशल मीटिंग हुई जिसमें यहाँ पर बहुत बड़े बड़े एग्जीक्यूटिव जो बार्सिलोना के थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया, लेकिन जो उसको लीड कर रहे थे वो कोई और नहीं बल्कि जोआन लेपोर्ता थे। और ये बात किसी से छुपी नहीं है कि पिछले दो ढाई महीने से जोआन लेपोर्ता ने पब्लिकली इस चीज़ को कहा है कि यहाँ पर जावी बार्सिलोना में कंटिन्यू करना चाहिए। उन्होंने कहा कि बार्सिलोना में जावी से बेहतरीन मैनेजर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे है नहीं, और यहां पर उन्होंने ये भी कहा कि जावी का डिसीजन सर आंखों पे है, लेकिन कहीं ना कहीं वो डिसीजन को पलटाना चाहते हैं और वो मानते हैं कि जावी को कंटिन्यू भी करना चाहिए। ऐसे में कल जब ये डिसीजन सामने निकल के आया कि भाई जावी ने बार्सिलोना में कंटिन्यू करने का डिसीजन ले लिया है, इसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी अफरा तफरी और सोशल मीडिया में डिस्कशन का एक नया पॉइंट खुल गया। अब देखो यहाँ पर इसके कॉन्सिक्वेंसेस बता देते हैं और इसके प्रोज बता देते हैं, और फिर तुम अपने हिसाब से अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। देखो अगर हम यहाँ पर पॉजिटिव्स की बात करें तो सबसे बड़ा पॉजिटिव ये है कि जो अभी तक का रीसेंट डेवलपमेंट हुआ है, अगर कोलैप्स हो भी गया लेकिन ये इतना बड़ा कोलैप्स नहीं है जितना बड़ा एक्चुअली में लाइक लगता है। देखो Barcelona as a second position लाइक फिनिश करने वाली है लालिगा में। इसके बाद चैंपियंस लीग में भी क्वार्टर फाइनल वो यहाँ पर फिनिश करी है। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम बात करें सुपर कप स्पेन में फाइनल में हार गई, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी दिक्कत की बात इसलिए नहीं है कि यहाँ पर कहाँ कहाँ हार गई, इसकी बात है कैसे कैसे हार गई। लेकिन इसके बावजूद भी आपको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि पाउ कुबारसी, गावी, पेड्री, इसके बाद अगर हम बात करें मार्क ग्यू, इसके बाद फर्मिन लोपेस की बात करें, लमिन यमाल की बात करें, वो प्लेयर्स हैं जिसको सबसे ज़्यादा अगर किसी ने रास्ता दिखाया है, सबसे ज़्यादा अगर स्ट्रेट स्टार्टिंग इलेवन में उस लेवल पे आके कि भाई इनके लिए कुछ गलीच क्लब 200-200 मिलियन खर्च करने के लिए तैयार है, तो उसका क्रेडिट मैसिवली यहां पर जावी को जाता है। दूसरी चीज जो प्रो एक्चुअली में डायरेक्टली जावी से रिलेटेड है भी नहीं, असल में यह है कि बार्सिलोना का प्रोजेक्ट इस समय इतना टॉक्सिक चीज पे है कि कोई मैनेजर यहां पर आना चाहेगा नहीं। देखो अगर वो आएगा भी तो उसको भी पता है कि यहां पर दो चीजें हैं कि या तो वो है ही नहीं वर्दी। अब देखो डेफिनेटली यहां पर मैं हंसी फ्लिक की अगर बात करूं तो हंसी फ्लिक आएगा, और हंसी फ्लिक एकमात्र ऐसा मैनेजर है जो कि डेफिनेटली यहां पर इस चीज का वर्दी भी लगता है, इस चीज के हाइप को भी समझता है और डेफिनेटली उसको पता भी है कि ईगो को संभालते कैसे हैं। लेकिन हंसी फ्लिक का रिकॉर्ड भी कुछ इतना वो है नहीं तगड़ा कि वो यहां पर रिबिल्ड कर सके। वो एक परफेक्ट टीम को लाइक कोस्ट एक डायरेक्शन दे सकता है, लेकिन रिबिल्ड में उसका इतना कुछ खास ट्रैक रिकॉर्ड, वो भी इतने लिमिटेड बजट के साथ। और हंसी फ्लिक का तुम्हें पता ही है, चेहरे पे हंसी तो रहती नहीं है, ठीक है, ऐसा लगता है कि अभी थ्री माइनस टू कर देगा यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें अगर जावी की, जावी एक ऐसा सॉल्यूशन है जो कि लपोर्ता को भी पता है कि इसको प्यादा बनाना बहुत आसान है, इसको कठपुतली बनाना बड़ा आसान है। इवन if अगर यहाँ पर ये कहता भी रहे कि यहाँ पर ये प्लेयर्स नहीं दे रहे, पैसा नहीं दे रहे, चीटिंग हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन ये अपने को तो बचा लेगा, ये अपने पे तो लाइक ब्लेम ले लेगा, लेकिन हमें बचा लेगा। अगर एक और पॉजिटिव की बात करें तो यहां पर जो सबसे बड़ी चीज इस मीटिंग से निकल के आई है, इट्स अ वर्ड रीसेट. ये जो रीसेट वर्ड है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है। इससे ये पता चलता है कि जो मीटिंग में डिस्कशन सिर्फ इसलिए नहीं हुआ है कि नहीं भाई जावी जाइयो मत, जावी ये मत करियो, जावी प्लीज रुक जा। इसका मतलब ये है कि जावी ने अपनी कुछ अश्योरेंस रखी है, जावी ने अपनी कुछ शर्तें रखी हैं और उस पर यहाँ पर बार्सिलोना को मानना पड़ा है। वो शर्तें पूरी होंगी या नहीं होंगी, किस तरीके से पूरी होंगी, कितनी पूरी होंगी, ये तो अब ट्रांसफर मार्केट ही बताएगा। और जिसमें मोस्ट प्रॉब्लली मेरे को पता है कि यहाँ पर यही सीन है कि डेफिनेटली यहाँ पर उसको लगता है कि भाई डीएम कुछ पैसा दे दो भाई, मैं थोड़ा सा इन्वेस्ट कर दूं, इन प्लेयर्स को निकालो और अपने प्लेयर्स मेरे पे मत थोपो, ये जाओ कैंसिल हो, ये जाओ फिलिक्स टाइप प्लेयर्स मेरे को अगर चाहिए होंगे तो मैं कह दूंगा, लेकिन अगर नहीं चाहिए होंगे तो मेरे को दो मत। लेकिन इसी के साथ बात करते हैं अब थोड़े कॉन्सिक्वेंसेस की। देखो सबसे पहला कॉन्सिक्वेंसेस ये है कि जावी लाइक एक बहुत बड़ा टारगेट है। अब अगर नेक्स्ट सीजन जावी यहां पर फेल होता है तो बार्सिलोना चाहकर भी कुछ कर नहीं सकती और जावी चाहकर भी इस चीज को कह नहीं सकता कि यहां पर बार्सिलोना में ये गलत था या बार्सिलोना में ये गलत था या ये हो गया या वो हो गया। अल्टीमेटली उसको यहां पर ब्लेम अपने ऊपर लेना पड़ेगा।
लेपोर्ता को भी पता है ये चीज़ कि अगर नेक्स्ट सीजन कुछ भी गलत गया, चाहे मिड वे बात करें 25 परसेंट जब सीजन खत्म हो जाएगा तब 30 परसेंट सीजन खत्म हो जाएगा तब, उसको अगला सीजन तो देना ही पड़ेगा। And let's hope for the best. वो ये मान के चलता है कि Barcelona next season stronger than ever यहाँ पर कम करेगी जावी के अंडर। अब अगर वो उसको ट्रांजिशनल सीजन देख रहा है तो then Barcelona fans को इस चीज़ के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा। जो दूसरा कंसिक्यूटिव है वो ये है कि इवन if अगर अश्योरेंस की मान के चले, लेकिन पेपर पे और फैक्ट्स तो यही बताते हैं ना कि जब तक बार्सिलोना सेल नहीं करेगी, जब तक बार्सिलोना अपने किसी एक एसेट को बेचेगी नहीं, तब तक वो इन्वेस्ट नहीं कर सकती। और एसेट में यहाँ पर दो ही हैं, चाहे आप बात करो यहाँ पर अरावो की, चाहे बात करो आप यहाँ फ्रेंकी डियोंग की, और उसके ऊपर भी जो थोपा जा रहा है कि जाओ फिलिक्स को भी रख लेंगे, जाओ कंसेलो को भी रख लेंगे, इनकी सैलरी भी है, चाहे आप इनके लोन को भी अगर एक्सटेंड करोगे तो सैलरी तो है ही ना, सैलरी का एक हिस्सा तो देना ही पड़ेगा। इसी के साथ जो सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंसेस है वो ये है कि अगर जावी का लाइक आगे आने वाले टाइम में जो नेक्स्ट सीजन है, जावी किस तरीके से प्लान करता है और टाइटल्स कौन से यहाँ पर जावी होप करता है, चैंपियंस लीग में कहाँ तक, लालीगा में कहाँ तक, और वो कौन सा एक बॉटम लाइन है जहां पर फैंस को समझना चाहिए कि नहीं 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 इवन if अगर ये ट्रांजिशनल सीजन है तो जावी को ये चीज़ तो डिलीवर करनी पड़ेगी। ये भी अभी अनक्लियर है। मैं आपको बता दूं कि जावी ने ये चीज़ कहा था कि हाँ ये प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो मैं बार्सिलोना की जॉब को छोड़ रहा हूँ, लेकिन उसने ये भी चीज़ कही थी कि अगर हम टाइटल्स नहीं जीतेंगे तो डेफिनेटली मेरा यहाँ रहना बनता भी नहीं है, और अनफॉर्चुनेटली बार्सिलोना यहाँ पर कोई टाइटल जीत भी नहीं रही है इस सीज़न। खैर इसी के साथ बात करते हैं अब लिवरपूल की अलविदा पे। मेरे को लगता है कि लिवरपूल हद से ज़्यादा काफ़ी आगे चली गई थी और उसमें बहुत कहीं ना कहीं जो वेटेज था वो इस पर भी था कि इमोशंस ने बहुत बड़ा रोल प्ले करा था। यर्गन क्लॉप को भी ये चीज़ पता था कि लिवरपूल 2.0 एक्चुअली में उतनी स्ट्रांग है नहीं जितनी लिवरपूल 1.0 थी, जहां पर Sadio Mane, Roberto Firmino, Henderson, Mate, Fabinho, Mohamed Salah वगैरह थे। लेकिन ये जो नई लिवरपूल 2.0 है ये इमेच्योर भी है, ये इनएक्सपीरियंस भी है और कुछ हद तक तो ये एक्चुअली में ओवर हाइप्ड भी है। चाहे हम शोबोस्लाई की बात करें, मैकलिस्टर की बात करें, एब्सोल्युटली ब्रिलियंट साइनिंग है, लेकिन ये साइनिंग ऑफ द सीजन नहीं है। चाहे आप डार्विन नूनेस की बात करें, डार्विन नूनेस में पोटेंशियल बहुत है, लेकिन वो पोटेंशियल अनलॉक्ड हुआ नहीं है। उसके बावजूद भी यहाँ पर जिस तरीके से लिवरपूल ने टाइटल रेस को इंटरेस्टिंग बना के रखा, कहीं ना कहीं लोग ये मानते हैं कि लिवरपूल का डाउनफॉल या फिर आप कह सकते हो कि स्लिप अप होना इनेविटेबल था। पिछले चार लीग गेम्स की बात करें तो उसमें यहाँ पर वो दो हार गए हैं, एक जीते हैं सिर्फ और एक ड्रॉ है। ये डेफिनेटली बहुत बड़ी चीज़ है अगर लिवरपूल के कंटेक्स्ट में बात करोगे। और हमें title business end of the season में उसमें ये चार चीज़ें, अगर आर्सेनल के साथ ही ये हो रहा होता तो आर्सेनल को भी सब लोग बॉटलर बॉटलर करते और मैनचेस्टर सिटी के साथ ही हो गया होता तो हाहाकार मच जाता। इसलिए लिवरपूल के साथ भी कहीं ना कहीं स्टोरी तो बड़ी है, लेकिन इसमें ड्रामा ये भी है कि यूरोपा लीग से भी एग्जिट हो गया और एफए कप से भी एग्जिट हो गया। ऐसे में यहाँ पर पिछले अगर एक डेढ़ महीने की बात करें तो यर्गन क्लॉप के लास्ट के गेम्स कोई याद करना चाहेगा नहीं। लेकिन मेरे को इस चीज़ से ही प्रॉब्लम है कि लिवरपूल के इस कुछ एक डेढ़ महीने से आप यर्गन क्लॉप के लाइक टेन्योर को डिफाइन नहीं कर सकते। यर्गन क्लॉप ने जो जादू दिखाया है, जो मैजिक किया है, जो रेवोल्यूशन लेके आया है, उसको अगर आप इन एक डेढ़ महीने पर डिफेंड करने लग गए कि यार देखो ऐसा एंड गया है, ये तो बहुत ही इस पर तो देखा ही नहीं जाएगा कभी, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अब देखो सबसे पहले कल के गेम की बात कर लेते हैं। एवर्टन ने लिवरपूल को पहली बार गुडिसन पार्क पे यर्गन क्लॉप हारा है और 2015-16 से आज 2024 लगभग 8-9 साल बाद वो अब जाके हारा है गुडिसन पार्क पे, तो बड़ी चीज़ है। यहाँ पर अगर हम गेम की बात करें, जैसा मैंने हमेशा से बोला, लिवरपूल पिछले कुछ टाइम से बहुत ही स्लो स्टार्ट करती है और बहुत ही इनएफिशिएंटली पुअरली स्टार्ट करती है। बाद में जाके वो गेम में रफ्तार पकड़ते हैं, जो कि इस गेम में भी डिफॉल्ट सेटिंग यही हुआ था। लेकिन अल्टीमेटली शॉन डाइश की जो टीम है ना, उनके पास सेट पीस है और लॉन्ग बॉल्स है। और डोमिनिक काल्वर्ट लुइन की बात करें, पिछले तीन गेम में तीन गोल मारे हैं। अगर मैं बात करूं गेम का क्या हिसाब था, तो एवर्टन प्रेशर बहुत आराम से सोक कर रही थी। अब ऐसा नहीं है कि लिवरपूल ने थ्रेट नहीं किया, लिवरपूल थ्रेट कर रही थी, लेकिन वही वाली चीज़ हो जाती है ना कि डार्विन नूनेज, मो साला की बात करें, शोबोस्लाई की बात करें, इन सारे प्लेयर्स में वो पोटेंशियल है, लेकिन वो फायर नहीं कर रहे। इसका सब, इसका जवाब तो भैया वही जाने। सा, साला की बात करें, शॉट्स ले रहा है, क्रिएटिव भी हो रहा है, लेकिन बस बरी नहीं कर पा रहा। डार्विन नूनेज की बात करें, पोजीशन भी पकड़ रहा है, थ्रेट भी कर रहा है, लेकिन अगेन फायर नहीं कर पा रहा। ऐसे में यहाँ पर अगर हम लिवरपूल के डिफेंसिव लैप्स की बात करें तो कल यहाँ पर टोटली एरियली डोमिनेट किया है, जो कि आप सुनते नहीं हो, गिवन the fact कि यहाँ पर वर्जिल वैन डाइक होता है। और सबसे प्यारा टारगेट जो उनका था वो यहाँ पर ट्रेंट आर्नोल्ड था, जिसने पहला गोल, जिसने I think दूसरा गोल भी कंसीड किया था डोमिनिक काल्वर्ट लुइन, और कॉर्नर पे भी शॉन डाइश की टीम ने बहुत अच्छे से एक्सपोज भी करा। अगर हम यहाँ पर बात करें डिफेंस की तो एवर्टन देखो लुब लुब तो हुई थी एवर्टन की, लेकिन वही वाली चीज़ है कि यही गेम अगर आप एक बार फिर से खिलाओगे, यही चांसेस आप लिवरपूल को एक बार फिर से दोगे, तो 10 में से 9 बार इसके प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ पर लिवरपूल इतने गोल मार देगी, लिवरपूल एटलीस्ट ड्रॉ तो निकाल लेगी, लेकिन निकाल नहीं पाए। और यही कहानी लिवरपूल की रही भी है कि लिवरपूल जब तक अपने गियर में आती है, लिवरपूल जब तक अपने लिए 10 चांसेस क्रिएट करती है दो गोल मारने के लिए, एक गोल मारने के लिए, तब तक सामने वाली team against the run of play goal मार देते हैं। कल डिफेंस में भी यहाँ पर काफी कंफ्यूजन देखने को मिला, कल डिफेंस में भी एक हबड़ तबड़ देखने को मिली जो कि लिवरपूल से आप एक्सपेक्ट करते नहीं हो। और प्रेस को भी अच्छी तरीके से बीट किया, चाहे हम जैक हैरिसन की बात करें, चाहे मैकनील की बात करें, और एवर्टन ने यहां पर मेक श्योर किया कि वो अपना दिमाग लाइक लेजिट इधर उधर डिस्ट्रैक्ट ना होने दें, इमोशंस में ना बहें, इस गेम को प्रोफेशनली और काफ़ी क्लेवरली इस चीज़ को एग्जीक्यूट करें। ऐसे में शायद से अब ये लगता तो है कि ये गेम, ये कंपटीशन अब टू वे रेस बन चुका है आर्सेनल और मैनचेस्टर सिटी में, लेकिन सिटी के अभी दो गेम बाकी हैं और अभी आर्सेनल वर्सेस मैनचेस्टर यूनाइटेड बाकी है, तो मेक श्योर करना पड़ेगा कि यहाँ पर सीन होने क्या वाला है। खैर अगर इसी के साथ बात करें यहाँ पर मैनचेस्टर यूनाइटेड की, देखो पहली चीज़ तो मैं बता दूं, टेन हैग की टीम ने कल साठ से सत्तर परसेंट पोजीशन रखा, ये अच्छी बात है, लेकिन ये मॉन्यूमेंटल चीज़ नहीं है। ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ पे गेम स्टाइल उसने चेंज कर दिया। टेन हैग अपना गेम स्टाइल चेंज कैसे कर सकता है? जो चीज़ उसने पिछले साल नहीं करी, लास्ट के तीन चार गेम में वो क्यों करेगा? बस फर्क इतना है कि यहाँ पर प्रेस करती नहीं है शेफील्ड यूनाइटेड, ठीक है। Sheffield United one of the worst pressing team है, और यहाँ पर कल हमको देखने को मिला कि इसका प्राइम एग्जांपल कि मैनचेस्टर यूनाइटेड को पोजीशन रखने में उनको कोई दिक्कत नहीं थी, वो बस अपना डिफेंड कर रहे थे और वो मेक श्योर कर रहे थे कि या तो यूनाइटेड गलती करे या फिर उनको सेट पीस पे मौका मिले या फिर कहीं ना कहीं against the run of play counter attack में वो मैनचेस्टर यूनाइटेड खोल सके, और तीनों ही चीज़ में उनको मौका मिला। ओनाना की गलती की वजह से, जो कि अनफॉर्चुनेट था क्योंकि ओनाना एक बहुत रिलायबल प्लेयर है, उसकी गलती की वजह से उन्होंने गोल स्कोर किया। अगर हम बात करें यहाँ पर against the run of play counter attack में अगेन Manchester united के अगर हम डिफेंसिव मिडफील्ड की बात करें, एग्रेसिव नहीं है, एथलेटिक नहीं है, और यहाँ पर ओवरलैप और विंग पे इतना स्पेस मिलता है कि शेफील्ड यूनाइटेड अगर एक्सपोज कर सकती है तो कोई बड़ी टीम बहुत आराम से एक्सपोज कर सकती है। सेट पीसेस की बात करें, वहां पर भी मेक श्योर किया शेफील्ड यूनाइटेड के कुछ हद तक तो यहाँ पर डाला जाए। जो चीज़ बहुत बढ़िया काम करी Manchester united के लिए वो ये कि जब गेम इन पोजीशन होता है, जब गेम स्थिर होता है, जब गेम अपने गेम स्टेट में बहुत काम रहता है, तो कहीं ना कहीं Manchester united के वो प्लेयर्स में वो आईक्यू है कि वो बॉल पे टाइम लेके एक परफेक्ट टाइम बना सके। ये चीज़ हमने कल ब्रूनो फर्नांडिस से देखने को मिली, जिसका एक बहुत बेहतरीन गेम गया। लेकिन इसके साथ ही हमको यहाँ पर डियोगो डालो भी उस पोजीशन में देखने को मिला, रासमस होयलैंड भी हमको उस पोजीशन में देखने को मिला, और गार्नाचो भी काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड और काफ़ी ज़्यादा थ्रेटनिंग भी लग रहा था। बट प्रॉब्लम यही है ना कि ये गेम टेक्स्ट बुक गेम है ही नहीं, ये गेम खेला गया है और बहुत अच्छा खेला गया है Manchester united की तरफ से। कुछ खामियां थी इसमें, लेकिन ये गेम आपको हर हफ्ते देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि इस गेम में यहाँ पर जो टीम थी वो प्रेस कर ही नहीं रही थी, वो कंसीड कर चुकी थी, वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर चुकी थी कि हमको पोजीशन चाहिए नहीं। जो टीम आपके पोजीशन के लिए लड़ेगी वो Manchester united को खोल के रख देगी। अब मैं ये नहीं कह रहा कि वो हरा ही देगी यूनाइटेड को, लेकिन यूनाइटेड इतना केक वॉक तो नहीं मिलेगा। खैर इसी के साथ बात करते हैं अब थोड़ी सी यहाँ पर real madrid से। तो भाई हाल ही में स्पेनिश मीडिया ने इस चीज़ को कंफर्म किया है कि किलियन एम्बाप्पे को बता दिया गया है या फिर ऑलरेडी उसके लिए जो प्लान है वो क्लियर है कि किलियन एम्बाप्पे को लेके कोई भी चेंज नहीं होने वाला, फोर थ्री थ्री कुछ भी नहीं, विंग पे विनीसियस ही रहने वाला है। किलियन एम्बाप्पे यहाँ पर फोर फोर टू डायमंड में एज अ स्ट्राइकर प्ले करने वाला है। उसको ये चीज़ नहीं पसंद है। नेमार के जाने के बाद उसने पीएसजी में हमेशा लेफ्ट विंग ही खेला है, लेकिन यहाँ पर मानते हैं लोग कि कार्लो एंसेलोटी अपने प्लान में बिल्कुल भी चेंज नहीं करने वाले और एम्बाप्पे को या तो इंस्ट्रक्ट कर दिया गया या फिर उसके लिए प्लान ऑलरेडी डिफाइंड है और इसमें कोई भी चेंज नहीं होने वाला। एम्बाप्पे एज अ स्ट्राइकर खेलेगा और मेरे को भी लगता है कि एम्बाप्पे एज अ स्ट्राइकर खेलेगा तो गोल्स ज़्यादा आएंगे और विनीसियस को अपनी पोजीशन पर रखा जाएगा, तो इससे बेहतरीन चीज़ और कुछ नहीं हो सकती। दो सवाल, एंड्रिक को कितना टाइम मिलेगा, क्योंकि आर्दा गुलर की अगर प्रोफाइल को आप कॉपी पेस्ट करोगे तो अच्छी चीज़ नहीं सुनने को मिलती। अगर रॉड्रिगो की बात करें तो रॉड्रिगो कितना यहाँ पर अडेप्ट कर सकता है, कितना अपने आप को सेक्रीफाइस करेगा और कार्लो एंसेलोटी इस बैलेंस को कैसे बनाएगा, ये देखने वाली बात है।